Hello my little flowers, how are you all? I hope all of you are doing good. Okay, this is your antramam. Okay, आप जानते हो, आज हम क्या सीखेंगे? क्या मैं बता रही हूँ. आज हम more and less के concept सीखेंगे. ठीक है, आप जानना चाते हो ना, पर उसके पहले मैं आपको more and less के एक rhyme सुनाओंगी. ठीक है? चलो. तो rhyme सुनने के लिए ready हो जाओ. चलो. Some trees were big, some trees were small, some trees were tall, some trees were short, some had more lemons, some had less lemons. Okay, good. चलो. अभी मदुमिता मैं आपको बहुत अच्छे से दिखाएगा more and less. ओके. चलो. देख लो. Hello, kids. आज हम लोग more और less के बारे में जानेंगे. More का मतलब बहुत ज़ादा. और less का मतलब क्या है? Less का मतलब कम. ओके. तो इसे लिए आज मैं आपको बहुत सारे चीज़े दिखाऊँगी. ओके. तो चलो. देख लेते हैं. अब इस पिक्चर को अच्छे से देखो. इस पिक्चर में एक एक करके दो पेर है. और ये ट्री में भी और ये ट्री में भी बहुत सारे रेट कलर की फ्रूट्स है. इसमें भी है रेट कलर की फ्रूट्स. तो अब ये दोनो पेर में से कौन सा पेर में मोर फ्रूट्स है. यानि कि बहुत ज़ादा फ्रूट्स है. अच्छे से देखो और बताओ. ये ट्री में मोर फ्रूट्स है. और ये ट्री में लेस फ्रूट्स है. यानि कि कम फ्रूट्स है. अब नेक्स्ट क्या देखेंगे हम लोग? अब ये पेज को अच्छे से देखो. ये पेज में मैं बहुत साड़े सर्कल्स ज्रूट्स ज्रूट्स है. इस तरफ और इस तरफ दोनो तरफ बहुत साड़े सर्कल्स ज्रूट्स ज्रूट्स है. तो अब बताओ कि कौन सा साइड में मोर सर्कल्स है. कौन सा साइड में है? Very good ये side में more यानि कि ज़्यादा circles है अब कौन साइड में less circles है यानि कि कम है Very good ये side में कम है यानि कि less circles है है ना? ये बताओ मेरे हाथ में ये क्या है आपके पास दी तो है ना? Yes ये एक pencil है और ये देखो मेरे दूसरे हाथ में भी बहुत सारे pencils है तो कौन सा हाथ में more pencils है very good इस हाथ में मेरे more pencils है और इस हाथ में कम pencil है कम यानि की less pencil है next हम लोग देखेंगे ये देखो क्या है ये pens these are pens तो अब ये बताओ कौन से हाथ में जादा या more pencil है very good मेरे ये हाथ में more pencil है अब ये हाथ में कम यानि की less pencil है ये देखो अब ये क्या है मेरे हाथ में मेरे हाथ में red red tomato है अब ये देखो मैंने tomatoes को भी अच्छे से दोनों तरफ रख दिये पिर अब देखके बताओ कौंसा साइद में मोर टौमैटो से है और कौंसा साइद में लेस्स कमेटू है VERY GOOD यह साइद में मोर टौमैटोस है यह साइड में लेस्स है 강ें यह देखो, अब मैं यह क्या पहनी हूँ? रिस्ट वर्च, बैरी गूड, यह रिस्ट वर्च तो आपकी पापा भी पहनती है और कभी-कभी मम्मी भी पहनती है, है न? अब यह देखो, मैंने यह रिस्ट वर्च को अच्छे से दोनों तरफ रख दिये फिर देखके बताओ, कौन सा साइड में ज़्यादा रिस्ट वर्च है? यह साइड में यह साइड में कौन सा साइड में है? वैरी गूड, यह साइड में ज़्यादा यानि की मोर रिस्ट वर्च है और लेस कहाप है? यह है लेस यानि की कम अब ये देखो मेरे हाथ में ये क्या है मेरे हाथ में ये क्लिप है ये तो आपकी ममा बहनती है न मैंने ममा की क्लिप को ऐसे दोनों तरफ अच्छे से सजा दिया फिर अब बताओ कौन साइड में जादा यानि की मोर क्लिप्स है इस साइड में more clips है या इस साइड में more clips है अच्टे से देखो very good इस साइड में more यानी की ज़ाधा clips है और इस साइड में कम यानी की less clips है इसे देखो मेरे हाथ में यह क्या है? क्रेयोंस हैं है ना तो ये क्रेयोंस तो आपके पांस दी है है ना तो एक काम करो आप जल्दी से आपका क्रेयोंस लेके आ जाओ इस क्रेयोंस से हमें गेम खेलेंगे ओके आप सब रेडी हो गए हो क्रेयोंस लेके मैं भी रेडी हूँ तो चलो गेम शुरू करते हैं तो गेम क हाथ में crayons रखना है एक हाथ में मैंने देखो three crayons ली है one two and three three crayons रखती है और दूसरे हाथ में बाकी साड़ा crayons मैंने रख ली फिर game कैसे खेलना है game खेलना है ऐसे की मैं जब बोलंगी कि आपकी कौन से हाथ में more crayons है तब उसी हाथ को मुठी बंद कर देना है और जब कहूंगी कि less crayons कौन सा हाथ में है तो तब बहु 왜ier Keyons बाला हाथ को मुठी बंद कर देना है तो चलो शुरू करते हैं, पहले लेस क्रियांस बाला हाथ कौन सा है, वो हाथ को आप मुठी बंद कर दो, देखो मैंने मुठी बंद कर ली, वेरी गूद, अब मुठी खोल दो, फिर मोर क्रियांस कौन सा हाथ में है, वो हाथ को मुठी बंद कर लो, वेरी गूद, यह देखो मैंने मुठी बंच कर लिए वेरी गूड अब मुठी खूल दो फिर से करेंगे अब मोर क्रेयांस कौन सा हाथ में है वो हाथ को मुठी बंच करो वेरी गूड तो देखो कैसे हम लोग आज खेलते खेलते more यानि ही जादा और less यानि ही कम जिसको सिख गए अच्छी तरह सिख गए है ना तो ये गेम आप घर पर भी खेल सकते हो स्वें उन्हें के है ना आप लोगों को मैं और एक बत बताती हूँ लेमन बिल्च आवर इम्मुनिटी and help us to fight against disease like cold and cough मतलब लेमन हम लोगों की इम्मुनिटी बढ़ा देती है और हम लोगों को help करती है disease जैसे की cold और cough ये सब से शुरक्षित रहने की अब अंतरा मैम फिर से आप लोगों की पास आएगे और आप लोगों को कुछ टास्क देंगे अब आप लोगों को एक टास्क दूंगी ठीक है क्या है वो टास्क? आप घर पे कोई नीम बूयानी लेमन लेकर उसको टेस्ट करना ठीक है और देखना कि वो लेमन स्वीट है, शावर है या कि टैंगी है ठीक है? चलो ये है आपका टास्क ओके चलो और हाँ गूगोल क्लास्रूम में मैं ये टास्क दे दूंगी ठीक है और आप वहाँ पर जाकर जरूर इसको देखना ओके चलो टेक केर आप यूसल्फ बाइए